नमस्कार दोस्तों, तो चलिए दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम समझने वाले हैं कि शाक झाड़ी और वृक्ष क्या होता है। तो चलिए गाइज आज के इस मज़ेदार लेक्चर को हम देखते हैं कि आज हम कितने अच्छे और कितने मस्त और मस्त और मस्त कहते हैं ना, मस्त से मस्त सीखने वाले हैं। तो चलिए हम लिखकर बताते हैं कि आज हम क्या सीखने वाले हैं। तो पहला में हम सीखेंगे शाक। दोस्तों शाक सीखेंगे और इसके बाद सीखेंगे हम झाड़ी और इसके बाद सीखेंगे दोस्तों हम वृक्ष। तो इतना दूर आपको आया या नहीं आया? क्या मेरी आवाज़ यानी दोस्तों वॉइस जो है मेरा कि आपको क्लियर आ रहा है या नहीं, जल्दी से बतलाइए। तो चलिए फ्रेंड्स अब इसको समझने से पहले हम दो चार बातें आपको बता दे रहे हैं, वो भी चित्र के माध्यम से, और आप समझने का प्रयास कीजिएगा। और जो भी आपको इस वीडियो में दिक्कत लगेगी दोस्त तो बताने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि जब तक आप बताइएगा नहीं तब तक कुछ होने वाला नहीं है। तो चलिए हम चित्र के माध्यम से कुछ आपको हम समझाने का कुछ प्रयास करते हैं। यह जो आपको चित्र दिख रहा है दोस्तों, यह क्या चीज़ का चित्र दिख रहा है आपको? क्या आपको दोस्तों, क्या आपको पता दिख रहा है? यह दोस्तों आपको पता है। यह जो है दोस्तों क्या है, थोड़ी सी इसको हम इसको ऊपर कर ले रहे हैं और थोड़ी सी थोड़ी सी इसको साइड में कर ले रहे हैं। तो आपको दोस्तों क्या आपको पता दिख रहा है? यह दोस्तों आपको पता है। जी हाँ दोस्तों, यह जो है क्या है, पता है। और इसके बाद यह जो दिख रहा है ना दोस्तों, यह आपको तना है। छोटी मोटी जानकारियाँ आपको दे रहे हैं क्योंकि आपको दोस्तों पहले से पता ही होगी। दोस्तों यह पता और यह तना और इसके जो नीचे होंगे ना, यानी दोस्तों जड़ होंगे। क्या होंगे? इसके जो मिट्टी के जो अंदर होंगे ना, वह क्या होंगे दोस्तों, आपको जड़ होंगे। इतना तो आपको आता ही होगा। तो मिट्टी के जो अंदर है दोस्तों क्या होंगे, जड़ होंगे, यानी दोस्तों जड़। अब दोस्तों इसमें अगर डोंगे रहता है दोस्तों तो हम उसको बोलते हैं कि वह जो है एक शाखा है। डोंगे रहता तो इसको क्या बोलते हैं दोस्तों हम, शाखा, यानी दोस्तों भाग, यानी दोस्तों डोंगी, यानी दोस्तों टहनी। इतना तो आपको आया। अब दोस्तों अब इसमें ही दोस्तों कुछ फूल भी होते हैं और कुछ यानी दोस्तों फल भी होते हैं। तो इतना दूर आपको आया या नहीं आया? तो चलिए अब देख लेते हैं। ये सब बातें आपको इसलिए बताया गया क्योंकि दोस्तों जब हम तना और शाखा जब भी बात करेंगे तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, इसलिए आप पहले चित्र को देख लीजिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत और कोई त्रुटि न हो। तो चलिए दोस्तों हम सबसे पहले समझते हैं कि शाख जो होता है वह क्या होता है। तो दोस्तों आपके सामने क्या शाख जो है लिखा हुआ दिख रहा है?
जी हाँ मित्र, आपको दिख ही रहा होगा। तो दोस्तों लिखा हुआ है शाक। अब बता देते हैं कि शाक जो होता है वह क्या होता है। दोस्तों क्या आप पालक समझ रहे हैं? पालक साग आप समझ रहे होंगे, पालक साग आलू यह सब जो होते हैं दोस्तों यह आपको साग होते हैं, सॉरी शाक होते हैं। क्या यह जो होते हैं दोस्तों, क्या ये बहुत लंबे होते हैं या दोस्तों बहुत छोटे होते हैं? क्या आप बता सकते हैं कि यह जो होते हैं किस तरह से होते हैं? ये आपको जो आलू पालक ये जो साग होते हैं दोस्त, क्या वो बहुत लंबे होते हैं? नहीं ना, तो वे लंबे नहीं होते हैं। क्या वे दोस्तों कोमल होते हैं? यानी दोस्तों कोमल कहने का मतलब मुलायम होते हैं, उसको हाथ से रट पटर तोड़ सकते हैं। जी हाँ तोड़ सकते हैं, बस इतना समझिए दोस्तों। क्या वो लंबे होते हैं? नहीं ना, और ज़्यादा मतलब मुलायम होते हैं। शाक जो होते हैं क्या होते हैं, ज़्यादा मुलायम होते हैं और उसको हाथ से मतलब बिगाड़ दिया जा सकता है। अब दोस्तों यह नहीं कि हाथ से तो बहुत चीज़ भी बिगाड़ा जा सकता है, पर उसको दोस्तों हाथ से कुचल सकते हैं, मतलब इस तरह से समझे दोस्तों। तो आपको शाक क्लियर हुआ या नहीं? अब दोस्तों हम देख लेते हैं शाक का जो परिभाषा होता है किस तरह से होता है। तो आपके सामने ये जो दिख रहा है यह आपको शाक का परिभाषा है। दोस्तों लिखा हुआ है कि हरे कोमल जो तने होते हैं ना, तने वाले जो पौधा होते हैं वे आपको होते हैं शाक। थोड़ी सी पेन की कलर चेंज, लिखा हुआ है हरे कोमल तने वाले पौधा जो होती हैं वह आपको क्या होते हैं, शाक होते हैं। क्लियर आपको शाक। अब यह जो होते हैं दोस्तों क्या होते हैं, सामान्य छोटे होते हैं। यह जो होते हैं सामान्य छोटे होते हैं, इतना छोटे मतलब नहीं होते कि जो धरती में ही रहे, तो मतलब ये जो होते हैं क्या सामान्य छोटे होते हैं, मतलब ज़्यादा छोटे नहीं होते हैं। और दोस्तों इनकी शाखा नहीं होती, यानी दोस्तों डाली। क्या दोस्तों पालक में क्या आपने कभी डाली देखी है? जैसे दोस्तों पेड़ में आम का पेड़, अमरूद का पेड़, ये सब दोस्तों आपने कभी डाली देखे होंगे। तो उसी प्रकार जो पालक होता है क्या उनमें डाली होता है? नहीं ना। तो दोस्तों उनमें जो होता है ना डाली नहीं होता है। तो जैसे क्या क्या में डाली नहीं होता है, और दोस्तों आपको तो पता ही होगा। और इसके बाद दोस्तों ये जो आपको परिभाषा है ये आप लिख सकते हैं। तो इस तरह से होती है शाक की परिभाषा। क्लियर हुआ या नहीं जल्दी से बताइए। तो शाक का उदाहरण ये रही आपके सामने दोस्तों, गेहूं, धान, बंद गोभी और घास दोस्तों, और हो गया पुदीना, और दोस्तों सरसों समझ रहे, सरसों भी एक आपका शाक में ही आता है। और मसूर समझ रहे हैं दोस्तों, मसूर भी आपका आता है क्या, शाक में ही आता है। तो इस तरह से छोटे छोटे जो पौधे होते हैं आपका क्या होते हैं, शाक होते हैं। क्लियर। तो चलिए दोस्तों शाक आपको आया या नहीं आया जल्दी से कमेंट में बता दीजिएगा। अब दोस्तों समझ लेते हैं कि झाड़ी जो होता है वह क्या होता है। झाड़ी जो होता है दोस्तों वह क्या होता है। तो दोस्तों क्या आप ऐसे पौधों को जानते हैं जो कि मतलब ज़्यादा बड़े भी नहीं होते हैं और मजबूत भी होते हैं?
तो क्या आप पोटुस जानते हैं? दोस्तों आपको पोटुस बता दे रहे हैं। दोस्तों नींबू समझ रहे हैं, नींबू, नींबू, धनिया, तो दोस्तों धनिया थोड़ी गलती लिया गई है उदाहरण, धनिया आपको नहीं होगी। मेहंदी समझ रहे हैं दोस्तों, हाथों पर जो लगाते हैं वो मेहंदी और गुलाब और अड़हुल का जो ये फूल होता है दोस्तों, क्या आप ये सब देखें दोस्तों? ये सब में क्या होता है, ये जो होते हैं ना ज़्यादा लंबे नहीं होते, ज़्यादा बड़े नहीं होते हैं, बट दोस्तों इनका जो तना जो होता है ना बहुत मतलब वो कठोर होते हैं और ये मोटे भी ज़्यादा नहीं होते और ज़्यादा लंबे भी नहीं होते। तो दोस्तों इसको परिभाषा से हम समझा जाए तो देखिए इस तरह से परिभाषा आपके सामने है कि यह जो होती हैं इनमें पौधे में शाखाएं तने के आधार पर समीप से निकलती हैं, यानी दोस्तों तने के आधार पर ही उनका जो शाखाएं हैं ना, यानी टहनी उहनी है ना दोस्तों, आपको निकलती है, समझे दोस्तों। और तना कठोर होता है। जी हाँ दोस्तों, इनका जो तना होता है ना क्या होता है, कठोर होता है। आपको इतना दूर आया या नहीं आया, तना जो होता है क्या होता है दोस्तों, कठोर होता है, परंतु दोस्तों अधिक मोटा यह नहीं होता है। यह जो होता है अधिक मतलब मोटा नहीं होता है। और ऐसे पौधों को दोस्तों बोलते हैं हम झाड़ी। झाड़ी आपको समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी से बताइए। तो झाड़ी का दोस्तों ये रही उदाहरण, नींबू, मेहंदी, गुलाब, अड़हुल, ये सब। और दोस्तों इसको समझने के लिए एक और दोस्तों पोटुस से समझ रहे हैं, पोटुस, तो पोटुस भी एक आपका झाड़ी का ही उदाहरण है। थोड़ी सी ब्राइटनेस कम कर लें तो बेहतर होगा, थोड़ी सी मतलब बहुत आंखें जो है ना फट रही है। तो दोस्तों इतना तो आपको आया या नहीं आया? तो चलिए दोस्तों आपको अब हम थोड़ी सी अगर इसका बैकग्राउंड चेंज कर ले तो बिल्कुल अच्छा होगा, नहीं लेकिन लास्ट है दोस्तों हम जान लेते हैं वृक्ष जो होता है, vriksh kya hota hai. तो दोस्तों अब वृक्ष तो आप समझ ही रहे होंगे, आपके सामने आम का पेड़ है, अमरूद का पेड़ है दोस्तों, बरगद है इत्यादि, ये सब आप पेड़ समझ ही रहे होंगे, वही तो है दोस्तों वृक्ष। अब दोस्तों वह क्या बहुत लंबे होते हैं? जी हाँ, वे लंबे तो होते हैं पर मोटे भी होते हैं और वे भूरे भी होते हैं, लंबे मोटे भूरे भी होते हैं। और दोस्तों क्या होते हैं वो दृढ़ यानी मस्त मोटे मजबूत होते हैं। तो वैसे पौधा को दोस्तों बोलते हैं हम वृक्ष। तो इसका जो आपको उदाहरण है आप समझ गए हैं कि उदाहरण में जैसे आम का पेड़, अमरूद का पेड़, ये सब क्या है, एक वृक्ष है, ताड़, खजूर इत्यादि ये सब। तो आपको जो परिभाषा है आपके सामने कुछ इस प्रकार से है कि दोस्तों कुछ पौधे जो होते हैं बहुत ऊंचे होते हैं तथा इनके जो तना होता है ना दोस्तों, तना जो बीच वाला जो होता है ना तना, तो दोस्तों जो तना होता है ना सुदृढ़ यानी दोस्तों सबसे मस्त और मजबूत होती है और गहरे भूरे होते हैं। और इनमें जो शाखाएं होते हैं ना यानी टहनी दोस्तों, टहनी यानी दोस्तों शाखा भाग, यानी तो भूमि से अधिक, भूमि यानी दोस्तों जमीन, जमीन से अधिक ऊंचाई पर तने के ऊपर भाग में क्या निकलती है।
समझे दोस्तों, तने के ऊपरी भाग में क्या करती है, वह निकलती है। तो दोस्तों आपको फोटो के माध्यम से हम समझाते हैं। जैसे यह जो आपको चित्र जो दिख रहा है, यह जो आपको चित्र दिख रहा है दोस्तों, सॉरी, यह जो आपको चित्र दिख रहा है, तो इसमें जो आपको जो चित्र दिख रहा है यह जो है ना दोस्तों, यहाँ से आपको निकलती है। समझे दोस्तों, ये आपको तना है, तो तना में जो यहाँ से जो निकलती शाखा दोस्तों, तो ये आपको शाखा है जो तने पर नहीं निकलती है। तो इतना आपको आया या नहीं आया? तो इतना अगर आपको आ गया है तो जल्दी से बताइएगा कि आया कि नहीं आया। तो इसको साइड में रखते हैं और इसके बाद हम समझते हैं परिभाषा। तो शाखाएं भूमि से अधिक ऊंचाई पर, तो ऊंचा पर तने के ऊपरी भाग में से निकलती है। तना के ऊपरी भाग से क्या करती है, निकलती है। और तो इन्हें हम वृक्ष कहते हैं। और दोस्तों वृक्ष का तो उदाहरण हम आपको बता ही दिए कि दोस्तों आपके सामने देखिए आम, बबूल, नीम, नारियल, जामुन आदि, ताड़, खजूर इत्यादि हमने ये सब आपको अभी बताए हैं। तो यह जो हो गया ना आपको वृक्ष हो गया। अगर आपको वृक्ष, शाख और झाड़ी में थोड़ी सी भी दिक्कत और कठिनाइयाँ आई होगी दोस्तों, तो बताइएगा ज़रूर कि शाक, झाड़ी और वृक्ष जो आपको समझ में आया कि नहीं आया। तो आज के लिए इतना ही दोस्त। तो चलिए दोस्तों आज के इस शानदार लेक्चर को हम समाप्त करते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।